नागराज और अजगर के तूफान कहानी एक पौराणिक और साहसिक कथा है जिसमें नागराज और अजगर के बीच की दुश्मनी को दर्शाया गया है। इस कहानी में दोनों के बीच शक्ति, साहस और चालाकी की टक्कर देखने को मिलती है। कहानी कुछ इस प्रकार है। एक बार की बात है, एक राज्य था जहां नागराज का साम्राज्य था। नागराज अपनी शक्ति और बुद्धिमत्ता के लिए दूर दूर तक प्रसिद्ध थे। उनके राज्य के लोग उनसे बहुत प्रेम करते थे क्योंकि वह उनकी रक्षा करते और संकटों से उबारते थे। एक दिन एक विशाल और शक्तिशाली अजगर ने नागराज के राज्य पर हमला कर दिया। अजगर बहुत बड़ा और भयंकर था और उसकी इच्छा थी कि वह नागराज को पराजित करके राज्य पर कब्जा कर ले। नागराज ने अपने राज्य की सुरक्षा के लिए अजगर से युद्ध करने का निश्चय किया। दोनों की शक्ति लगभग समान थी, लेकिन अजगर छल कपट में माहिर था। उसने नागराज को पराजित करने के लिए कई चालें चलीं, लेकिन नागराज ने अपनी बुद्धिमानी और साहस से हर बार उसके प्रहार को नाकाम किया। युद्ध कई दिनों तक चलता रहा और इस बीच नागराज और अजगर के बीच कई तूफानी संघर्ष हुए। आखिरकार नागराज ने अपनी रणनीति में बदलाव किया और अजगर की सबसे बड़ी कमजोरी का पता लगाया। नागराज ने उसका इस्तेमाल करते हुए अजगर को पराजित कर दिया। अजगर की हार के बाद नागराज ने अपने राज्य को बचा लिया और राज्य में फिर से शांति स्थापित हो गई। इस कहानी का मुख्य संदेश यह है कि कठिनाइयों और बड़े खतरों के सामने भी धैर्य और बुद्धिमानी से काम लेना चाहिए।